Hi guys welcome back to my Science Fusion channel. तो आज का टॉपिक है कि हम घर पे सिर्फ 120 रुपीस के मदद से 12 वोल्ट 1.2 एम्पियर का बैटरी घर पे बना सकते हैं। वो हम कैसे बनाएँगे मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगी। तो चलिए हम आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे मैंने घर पे बैटरी बनाने के लिए सबसे पहले 3.7 वोल्ट lithium ion batteries लिया है। ये 4 वोल्ट सप्लाई दे देता है, तो यहाँ पे तीन मिला के टोटल 12 वोल्ट सप्लाई हमें मिल जाएगा। और मैंने दो इस तरह के कार्डबोर्ड्स को काट लिया इस शेप में, और दो वायर्स लिया है मैंने, एक छोटा और ये बैटरी के साइज का है लगभग। और चलिए तब मैं आपको बना के दिखाती हूँ। सो गाइस, मैं सबसे पहले इन तीनों बैटरीज को सीरीज में सजा लूँगी और फिर टेप कर दूँगी। जैसे मैंने इधर माइनस और फिर इधर प्लस और फिर दूसरी बैटरी में इधर प्लस और इधर माइनस। ये तो सीरीज कनेक्शन है, आपको तो पता ही होगा। अब मैं इन्हें टेप कर दूंगी। अब मैंने तीनों को सजा दिया है। अब मैं वायर्स को कनेक्ट करूंगी। गाइस, हमें सोल्डरिंग करने से पहले बैटरी के जो प्लस और माइनस पॉइंट्स है उसमें धार वाले चीज़ से कुछ इस तरह से घस देना पड़ता है ताकि उसमें सोल्डरिंग अच्छे से चिपक जाए और हम अच्छे से सोल्डरिंग करके प्लस को माइनस के साथ कनेक्ट कर सके। इस तरह से आपको घस देना है और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि सोल्डर को कैसे उसमें चिपकाना है। कुछ इस तरह से हम सोल्डर को उसमें चिपका देंगे बैटरी के प्लस पॉइंट पे, प्लस और माइनस दोनों पॉइंट पे। गाइस देखिए, स्क्रैच करने के वजह से सोल्डर जो है वो कितने अच्छे से चिपक गया है प्लस और माइनस दोनों पॉइंट में ही। माइनस में हमने नहीं किया है, प्लस पॉइंट में आप देख सकते हैं बहुत अच्छा से चिपका है सोल्डर। तो आप भी सोल्डरिंग करने से पहले इसमें थोड़ा सा घस दीजिएगा धार वाले चीज़ से। फ्रेंड्स, आप बहुत अच्छा से घसिएगा, एकदम थोड़ा गड्ढा गड्ढा कर दीजिएगा, तभी वो चिपकेगा अच्छे से सोल्डर। सो गाइस, अब मेरा पार्टनर आपको प्लस और माइनस को कनेक्ट करके दिखाएगा। ये माइनस और ये प्लस, इन दोनों को कनेक्ट करके दिखाएगा सोल्डरिंग आयरन के मदद से। तो गाइस, हमने प्लस और माइनस को कनेक्ट कर दिया है। अब जो एक बैटरी बचा है उसके प्लस पॉइंट को हम इस बैटरी के माइनस से कनेक्ट करेंगे।
सो गाइज़ यहाँ पे मैंने तीनों बैटरीज को सीरीज में कनेक्ट कर दिया है। अब जो रेड वाला वायर है उसे मैं पॉजिटिव को पॉजिटिव में कनेक्ट कर दूँगी और वाइट वाले को नेगेटिव में। सो गाइज़ यहाँ पे हमने जो है बैटरी में पॉजिटिव और नेगेटिव में वायर्स कनेक्ट कर दिया है। मेरे पार्टनर ने उन्हें सोल्डरिंग कर दिया, आप देख सकते हैं फ्रेंड। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये जो है 12 वोल्ट सप्लाई दे रहा है। सो गाइस आपने देखा कि ये 12 वोल्ट सप्लाई जो है दे रहा है। अब मैं इसमें कार्डबोर्ड्स लगा दूंगी। कुछ इस तरह से जो है आपको कार्डबोर्ड को लगा देना है, तीनों बैटरी के चारों तरफ इस तरह से मोड़ देना है और फिर टेप के मदद से उन्हें अच्छे से अटैच कर देना है ताकि वो हिले ना, अच्छे से चिपका देना है। अब जो हमने ट्रायंगुलर शेप का कार्डबोर्ड काटा था उसे हम पीछे लगा देंगे। सो गाइस, मैंने बहुत ही सिंपल टेक्निक से आपको 12 वोल्ट का बैटरी बना के दिखा दिया घर पे। आप लोग भी ज़रूर बनाएं इसे। इसमें जो एक एक बैटरी जो मैंने लगाया है वो सिर्फ फोर्टी रुपीज़ करके है। वन ट्वेंटी रुपीज़ में मैंने आराम से इसे घर पे बना लिया। आप लोग भी ज़रूर बना सकते हैं। सो गाइस, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।